असलाम लेकुम एन वेलकम बेक टो मैं चैनल आज मैं बना रही हूँ मटन की चापे और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं यहां भी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा यहां पर मैं सबसे पहले कढ़ाई में डाल रही हूँ एक चुथाई कप ऑईल फ्लेम मैंने इसकी मीडियम टू लो रखी हुई है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबिल स्पून भर के लेसन अद्रग का पेस्ट कुर्बानी के कोश में थोड़ी सी स्मेल होती है तो मैं इसमें थोड़ा से जादा लेसन अद्रग डाल रही हूँ और अब मैं इनको थोड़ी देर के लिए फ्राइ करूँगी fry कर दिने के बाद अब यहां पर मैं इसमें डाल रही हूँ एक किलो बकरे की चांपे इन चांपों को मैंने पहले से ही boil कर लिया था boil करते वक मैंने इसमें डाला था खड़ा गरम मसाला तेन से चार लेसन के जवे और एक इंच अद्रक का तुकड़ा अब मैं इन चांपो को अच्छे से भून लूँगी ताकि इसमें थोड़ी बहुत जो स्मेल हो वो निकल जाए मैंने चांपो को पांच मिनट भूना था भूनाई कर देने के बाद अम्यां पे मैं इसमें डाल रही हूँ पिसा हुआ धनिया एक टीस्पून साबित जीरा इसमें जाएगा एक टीस्पून एक टीस्पून इसमें जाएगा लाल मिल्चो का पाउडर और एक टीस्पून इसमें जाएगा साबुत धनिया और अब मैं इन सब को करूँगी अच्छे से मिक्स मिक्स कर देने के बाद अब यहां पर मैस में डाल रही हूँ एक टी स्पून नमक आप एक टी स्पून या आसपे साइका डाल दें मैंने नमक थोड़ा कम रखा है क्योंकि मैंने बॉइल करते वे थोड़ा सा डाला था अब इसमें जाएंगे तीन बड़े टमाटर कटे हुए टमाटरों का मैंने चिलका उतार लिया था साथी मैं इसमें डाल रही हूँ एक हरी मिर्च जिसको मैंने लंबाई में काट दिया था और अब मैं इन सबको मिक्स करके लो फ्लेम पे पकाऊंगी पांच मिनट के लिए पांच मिनट बाद टमाटर यहां पे आधे गल चुके हैं तो मैं इसको थोड़ा सा मैश कर रही हूँ मैश करने के बाद मैं इसको मज़ीद पांच मिनट पका रही हूँ अब टमाटर यहाँ पे गल गए हैं तो मैं अच्छे से इसकी बुनाई कर दूँगी बुनाई के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो टेबिले स्पून लीमू का रस अगर आपके पास छोटा लीमू है तो आप पूरा डाल दीजेगा और अगर बड़ा है तो आधा एक टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मैथी और अब मैं इसको दम के लिए रख दूँगी तोड़ी देर पांच मिनट के लिए ताके इसमें अच्छा सा मेथी का फ्लेवर आ जाए पांच मिनट बाद ये बन के बिल्कुल तयार है और अब मैं इसको डिशाउट करूँगी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी और वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और अगर आप महंधी में इंटरेस्टेट हैं तो मेरी दूसरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर दीजेगा लिंक आपको description box में मिल जाएगा, thank you for watching this video Allah Hafiz